Jai Hind दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों मैं हूं सार्जेंट शिवा। आप सभी को पता है कि मैं Airforce में जॉब करता हूं और दोस्तों आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर आता रहता हूं जिससे आपके लिए रिक्रूटमेंट से संबंधित कोई भी समस्या हो तो वो हल हो जाए। तो दोस्तों आपने YouTube पे देखा होगा कि बहुत सारे वीडियोस डेली अपलोड होती हैं और आप उन वीडियोस को देखते हैं और आप उनको सच मान लेते हैं, जबकि दोस्तों सच्चाई ये है कि YouTube पे जो आजकल चैनल हैं और वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं वो 80% जॉब की वैकेंसीज के बारे में गलत गलत जानकारी देते हैं आपके लिए, या फिर दोस्तों बिल्कुल फेक नोटिफिकेशन डाल देते हैं। आप क्या करते हैं, उस वीडियो को देखते हैं और उसके फॉर्म ढूंढने के लिए निकल पड़ते हैं। आपके लिए फॉर्म मिलते नहीं हैं क्योंकि दोस्तों ये जो वीडियोस होती हैं ये फेक होती हैं और जिन इन वीडियोस के बारे में, जिस भर्ती के बारे में बताया जाता है वो भर्ती निकली ही नहीं होती है। तो आज मैं आपके लिए ऐसा तरीका बताने वाला हूं जो कि अपने चैनल को ऑपरेट करने के लिए मैं यूज़ करता हूं। दोस्तों आज मैं आपके लिए वो तरीका बताऊंगा कि आप अगर YouTube पे कोई सी भी वीडियो देखते हैं, आपसे कोई भी YouTube चैनल बोलता है कि भाई यहाँ पर ये वैकेंसी निकली हुई है, जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों इस समय itbp की ऑफिशियल वेबसाइट खोली हुई है मैंने। अभी आपसे कोई दोस्तों अगर ये बोलता है YouTube पर आप वीडियो देखते हैं कि भाई itbp में इतनी वैकेंसीज निकली हुई है, तो उनको आप खुद कैसे चेक कर सकते हैं। तो सिंपल शब्दों में आपको बता दूं कि आज मैं आपके लिए सभी फोर्सेस की, जैसे कि itbp हो गई, सीआरपी, cisf है, bsf है, सशस्त्र सीमा यानी कि ssb है, उसके बाद में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, इसकी SSB, RPF, Indian army, Indian navy, Indian airforce और एसएससी और सीआरपीएफ, जितनी भी दोस्तों फोर्सेस की ऑफिशियल वेबसाइट है मैं आपके लिए आज बताने वाला हूं। इससे दोस्तों आपका फ़ायदा क्या होगा कि अगर आप YouTube पर देखते हैं कोई वीडियो तो आप इन जो मैं आपको वेबसाइट बताऊंगा इनको आप नोट कर लीजिएगा। आपको जैसे ही कोई वीडियो मिलती है कि भाई इस डिपार्टमेंट में, इस फोर्स में इतनी वैकेंसीज निकली हुई हैं, आपको करना क्या है, डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर खुद चेक करना है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगा कि ये वीडियो दोस्तों बहुत ही खास है और इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे आपको बहुत ज़्यादा टाइम की ज़रूरत पड़ी है। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे दोस्तों हमारे जो युवा हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, जो बच्चे हैं जो भर्ती देख रहे हैं, उनके लिए कभी भी कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना पहुंचे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको एक एक करके सभी ऑफिशियल वेबसाइट खोल के मैंने रखी हुई है, जो कि मैं आपको दिखा देता हूं कि इनका जो फर्स्ट लुक होता है, होम पेज होता है, वो कैसा होता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो वैकेंसीज, ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये itbp के है। उसके बाद में दोस्तों ये cisf की वेबसाइट है। उसके बाद में दोस्तों ये bsf की ऑफिशियल वेबसाइट है और ये है दोस्तों आपकी ssb की ऑफिशियल वेबसाइट और दोस्तों ये है आपकी RPF की ऑफिशियल वेबसाइट, ये आपकी Army, indian army की ऑफिशियल वेबसाइट है, ये आपकी Airforce की वेबसाइट है, ये आपकी नेवी की वेबसाइट है और ये है दोस्तों आपकी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट और ये है आपकी सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट।
इन वेबसाइट पे आपको कैसे आकर चेक करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जो मैंने एक स्लाइड बना के रखी हुई है आपको एड्रेस बताने के लिए, उसके लिए आप देख लीजिए। और दोस्तों कॉपी पेन लेके ये जो स्लाइड है इसको आप नोट कर लीजिए, ठीक है। मतलब इसमें जो भी मैंने वेबसाइट का लिंक दिया है आप इनको डाउनलोड भी कर सकते हैं हमारे Telegram Channel से, और इनको आप कॉपी पेन लेके नोट भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों ITBP, ITBP की जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है दोस्तों वो होती है W W W dot recruitment dot I T B P police dot N I C dot in, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर आपका सी I S F। तो सी I S F की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों वो है W W W dot C I S F dot G O V dot I N oblique recruitment, ठीक है। आप इसको दोस्तों गूगल में मारेंगे तो आप डायरेक्टली I C I S F की ऑफिशियल वेबसाइट पर एंटर कर जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आती है दोस्तों बी एस एफ। तो बी एस एफ की ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों W W W dot B S F dot G O V dot in. जो मैं आपको एड्रेस बता रहा हूं, अगर आप इस एड्रेस को नोट कर लेते हैं और इस एड्रेस को आप जाकर गूगल में मारते हैं तो दोस्तों आप डायरेक्टली इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। मैं आपको दोस्तों वीडियो के लास्ट में एग्जाम्पल भी बताऊंगा कि आपको इनको कैसे चेक करना है भर्ती के बारे में, ठीक है। पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने जरूर रहिएगा, ठीक है। और अगर वीडियो अभी तक लाइक नहीं की है तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। ये जो दोस्तों वेबसाइट है ये है एसएसबी, सशस्त्र सीमा बल की। इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है दोस्तों W W W dot S S B R E C T T oblique sorry dot G O V dot I N. दूसरी वेबसाइट इनकी S S B dot N I C dot in. आप इन दोनों वेबसाइट में से कोई सी भी वेबसाइट के लिए चूज कर सकते हैं और आप डायरेक्टली सशस्त्र सीमा बल की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आती है दोस्तों इंडियन रेलवे यानी कि हमारी आरपीएफ। तो आरपीएफ की जो वेबसाइट है दोस्तों वो रेलवे से संबंधित आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जाना होगा W W W dot Indian railways dot G O V dot in. उसके बाद में दोस्तों आपका जो आरपीएफ के पेज है वो खुल जाएगा। मैं आपको इसकी एग्जाम्पल भी बिल्कुल दूंगा, तो आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। बस आपको करना क्या है, लास्ट तक वीडियो को देखते रहें। मैं आपका आज पूरे के पूरे डाउट क्लियर करने वाला हूँ। नेक्स्ट आती है दोस्तों सीआरपीएफ की वेबसाइट। तो सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट है आपकी W W W dot C R P F dot G O V dot in, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आती है हमारी Army की। तो इंडियन Army की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों वो है W W W dot join Indian army dot N I C dot in, ठीक है। एक बार और बता देता हूँ, W W W dot join Indian army dot N I C dot in.
नेक्स्ट जो नेक्स्ट आती है दोस्तों हमारी Airforce की वेबसाइट। तो अगर आप Airforce की भर्ती के बारे में आपको पता नहीं चल पाता है तो आपके लिए ये जाना है directly W W W dot airman selection dot C D A C dot I N, ठीक है। इस वेबसाइट पर जाकर आप Airforce की रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर एंटर कर जाएंगे और आपको लिए जहां पर वहां पर जितनी भी भर्तियां निकली हुई हैं सबकी जानकारी आपको एक साथ मिल जाएगी। नेक्स्ट है दोस्तों Indian Navy. तो Indian Navy की वेबसाइट दोस्तों है W W W dot join Indian navy dot G O V dot in, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आती है हमारी ऐसी वैकेंसीज जो कि एसएससी के थ्रू रिलीज होती हैं। तो एसएससी इनकी दोस्तों भर्ती निकालता है। ये जो वेबसाइट है इसकी W W W dot S S C dot N I C dot in, ठीक है। तो ये हैं दोस्तों सभी वेबसाइट। अभी मैं आपके लिए इनका एग्जाम्पल देके बताऊंगा, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों चलिए अभी हम इसको स्लाइड को फिनिश करते हैं और हम चलते हैं अपने मेन पेज पे। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये itbp की ऑफिशियल वेबसाइट है। अभी दोस्तों यहाँ पर ये न्यूज़ का जो सेक्शन आ रहा है, जो भी दोस्तों यहाँ पे इंफॉर्मेशन होती है भर्ती से रिलेटेड आपको यहाँ पर मिल जाएगी और यहाँ पर आपको एक जगह यहाँ भी मिल जाएगी। जैसे आप देख रहे हैं दोस्तों, admit card for skill test of constable driver 2017, यहाँ पर पूरी जानकारी दी जा रही है। देखिए recruitment for the post of constable general duty under sports quota, ठीक है। आपने देखी होगी अभी स्पोर्ट्स कोटे की 51 वैकेंसीज निकली थी, तो उसकी जानकारी यहाँ पर दी जा रही है। जो भी न्यू अपडेट आएगी वो भी आपको यहीं पर मिलेगी। नेक्स्ट है दोस्तों केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल। उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी सबसे पहले ये जो फ्लैश है यहाँ पर आपके लिए कोई भी भर्ती की जानकारी सबसे पहले दी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट वेबसाइट है दोस्तों यहाँ पर बीएसएफ की। तो बीएसएफ की जो वेबसाइट है आप यहाँ पर आएंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे भर्ती का सेक्शन जो खाली पड़ा हुआ है, अगर कोई भी भर्ती होती है तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आपके लिए इन्फॉर्म कर दिया जाता है। नेक्स्ट वेबसाइट है सशस्त्र सीमा बल की। तो आपके लिए यहाँ पर जाने के लिए दोस्तों आपको ह्यूमन रिसोर्स में जाना है। उसके बाद में आप देखेंगे एडवर्टाइजमेंट ऑफ रिक्रूटमेंट, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जितनी भी भर्ती एसएसबी में निकली हुई होंगी पूरी की पूरी भर्तियों की डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट भर्ती है दोस्तों यहाँ पे आपकी आरपीएफ की। तो आरपीएफ की भी दोस्तों यहाँ पर रिक्रूटमेंट की एक पोर्टल दिया गया है लिंक, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे जाके आरपीएफ की जितनी भी भर्तियाँ निकली हुई हैं उनकी जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद में Indian Army आती है। Indian Army में आप देखेंगे जेसीओस ओआर एंट्री, आप यहाँ पर देखेंगे ये पूरी भर्ती का जो है वो फ्लैश चलता रहता है। इधर जेसीओस ओआर और यहाँ पर ऑफिसर्स, आप यहाँ से Army में कहीं पर भी पूरी इंडिया में भर्ती निकली हुई है तो आप पता लगा सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों आता है यहाँ पर Airforce, तो Airforce की वैकेंसीज के बारे में यहाँ पर डिटेल दी जाती है दोस्तों, ठीक है, ये पूरी की पूरी जानकारी चलती रहती है। उसके बाद में है आपकी Indian Navy, Indian Navy की भी दोस्तों यहाँ पर आपको जानकारी मिलती रहती है पूरी। उसके बाद में है एसएससी, एसएससी का फर्स्ट पेज ये, यहाँ पर आपको जो भी वैकेंसी निकलती है उनकी जानकारी आपको मिलती रहती है। उसके बाद में सीआरपीएफ, सीआरपीएफ की वैकेंसीज भी आपके लिए यहाँ पे देखती रहती हैं, ठीक है। ये देखिए रिक्रूटमेंट का पोर्टल है, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही था। अगर video pasand aaye to video को like कर देना और हमारे YouTube channel को subscribe जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई video के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।